Hello friend, welcome to study news. इस बार बिम्सटेक शिखर सम्मेलन श्रीलंका में आयोजित होगा। श्रीलंका ने दिसंबर की शुरुआत में बिम्सटेक शिखर सम्मेलन आयोजित करने का प्रस्ताव रखा है। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में कि बिम्सटेक शिखर सम्मेलन क्या है, इसके सदस्य देश कौन-कौन हैं और अब तक कितनी बार सम्मेलन हो चुके हैं। So let us start. BIMSTEC का पूरा नाम Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation है। पिछला शिखर सम्मेलन 2018 में नेपाल की राजधानी काठमांडू में हुआ था, जिसमें पीएम मोदी और अन्य देशों के नेता बैठक में शामिल हुए थे। अब तक बिम्सटेक समिट टोटल चार बार हो चुके हैं। पहला 2004 में थाईलैंड में, दूसरा 2008 में इंडिया में, तीसरा 2014 में म्यांमार में और चौथा 2018 नेपाल में हुआ था। और इस बार का बिम्सटेक शिखर सम्मेलन दिसंबर में श्रीलंका में होने की संभावना है। बिम्सटेक एक क्षेत्रीय बहुपक्षीय संगठन है और बंगाल की खाड़ी के तट के किनारे और पास के क्षेत्रों में जो देश स्थित हैं वो इसके सदस्य देश हैं। इस बिम्सटेक के कुल सात सदस्य देश हैं, जिनमें पाँच दक्षिण एशिया में भारत, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल और श्रीलंका इसके सदस्य देश हैं और दो दक्षिण पूर्व एशिया के म्यांमार और थाईलैंड हैं। बिम्सटेक न सिर्फ दक्षिण और दक्षिण पूर्व एशिया के बीच संपर्क बनाता है, बल्कि हिमालय और बंगाल की खाड़ी की पारिस्थितिकी को भी जोड़ता है। इस सम्मेलन का मुख्य उद्देश्य है क्षेत्र में तेज गति से आर्थिक विकास का वातावरण बनाना, सहयोग और समानता की भावना विकसित करना, शिक्षा, विज्ञान, प्रौद्योगिकी, व्यापार, निवेश, ऊर्जा, पर्यटन, कृषि, मत्स्य पालन, सांस्कृतिक सहयोग, पर्यावरण, गरीबी उन्मूलन और भी कई क्षेत्रों में एक दूसरे का सहयोग करना। अब जानते हैं कि बिम्सटेक का गठन कब हुआ था। इसका गठन 1997 में हुआ था। शुरुआत में इस संगठन में कुल चार सदस्य देश थे, जिनमें बांग्लादेश, भारत, श्रीलंका और थाईलैंड, लेकिन बाद में म्यांमार, नेपाल और भूटान इस संगठन में शामिल हुए।
बिम्सटेक का हेडक्वार्टर ढाका, बांग्लादेश में है, लेकिन अलग-अलग क्षेत्रों के सेक्टर्स अलग-अलग देशों में है। जैसे टेक्नोलॉजी सब सेक्टर श्रीलंका में, एनर्जी का सेक्टर म्याँमार में, ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट का सेक्टर बांग्लादेश में, टूरिज्म का इंडिया में, फिशरीज का थाईलैंड में, एग्रीकल्चर का म्याँमार में। इसी तरह अलग-अलग क्षेत्रों के सेक्टर अलग-अलग देशों में हैं। बिम्सटेक के वर्तमान महासचिव भूटान के तेनजिन लेक्फेल हैं और पूर्व महासचिव बांग्लादेश से श्री शाहिदुल इस्लाम थे और प्रथम महासचिव श्रीलंका से श्री सुमित नगदला थे। अब जानते हैं कि बिम्सटेक भारत के लिए किस तरीके से इम्पोर्टेंट है। बिम्सटेक भारत को तीन प्रमुख नीतियों के साथ आगे बढ़ने का अवसर देता है। नेबरहुड फर्स्ट, जिसमें देश की सीमाओं के पास के क्षेत्रों को प्रधानता मिलती है। एक्ट ईस्ट, जिससे भारत दक्षिण पूर्व एशिया से जुड़ता है। भारत के पूर्वोत्तर राज्यों का आर्थिक विकास, इसमें पूर्वोत्तर राज्यों को बांग्लादेश और म्यांमार के साथ बंगाल की खाड़ी के क्षेत्रों से जोड़ने का अवसर मिलता है। तो ये थी बिम्सटेक शिखर सम्मेलन से जुड़ी कुछ इम्पोर्टेंट बातें। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.